देखो, फर्स्ट ईयर में सबसे पहला स्टार्ट जो है वो चैप्टर नंबर 1 से होता है। अनफॉर्चुनेटली चैप्टर नंबर 1 इतना अच्छा नहीं पढ़ा होता स्टूडेंट ने, क्योंकि बोर्ड एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत हल्का चैप्टर है। 5 नंबर कोई सवाल नहीं आता, MCQs 1-2 number के आ जाते थे। लेकिन ये ECAT के पॉइंट ऑफ व्यू से भी आप कह सकते हो कि बहुत ज़्यादा अहमियत नहीं है, लेकिन इसकी अहमियत आपको बाकी टॉपिक में नज़र आ जाएगी। कितनी दफ़ा आप सबसेट पढ़ रहे होते हो, अब सबसेट आपने यहाँ पे पढ़ा हुआ है, लेकिन बाकी चैप्टर्स में भी आप सबसेट का वर्ड यूज़ कर लेते हो, या बाकी चैप्टर में भी कभी आपको कार्टेशियन प्रोडक्ट निकालना पड़ता है। चैप्टर नंबर 1 में रिलेशन और फंक्शन कार्टेशियन प्रोडक्ट से आए हुए होते हैं। तो इस वाले चैप्टर की अहमियत अपने चैप्टर में नहीं है, लेकिन बाकी टॉपिक में भी आपको बहुत मिलेगी। और ये मैथ का one of the important topic है, क्योंकि सेट से आप जान छुड़ा ही नहीं सकते। सीक्वेंस एंड सीरीज में आपको सेट मिल जाते हैं, आपको फंक्शंस एंड लिमिट्स में सेट मिल जाएंगे। सेट की फॉर्म में आप बताते हो ना कि यार ये इसकी डोमेन है, रियल नंबर क्या है, सेट है पूरा। इसी तरह आप डिफ्रेंसिएशन में चले जाओ, आप कोई भी टॉपिक उठा लो, सेट से आप जान छुड़ा ही नहीं सकते। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर होता है, अनफॉर्चुनेटली इतना फोकस नहीं होता। अब मैं इस पर कुछ की पॉइंट्स पहले आप लोगों को बता देता हूँ। अगर आप लोग अपनी बुक पे आ जाओ ना, फर्स्ट ईयर की बुक पता नहीं किसी ने ख़रीदी भी होगी नहीं ख़रीदी होगी, क्योंकि पेपर हुए नहीं आप लोगों के। तो कुछ बेसिक से मैं स्टार्ट कर लेता हूँ, उसके बाद फिर हम सेट पे आ जाते हैं। कुछ बेसिक बात ये है कि नंबर्स आप लोगों को पता होने चाहिए। कुछ बातें आपको पता होंगी, कुछ नहीं पता होंगी, वो हम डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहली बात ये कि डिफरेंट टाइप्स ऑफ नंबर्स आपको पता होने चाहिए। सबसे बेसिक नंबर जो है उसको आप नेचुरल नंबर्स कहते हो। जब इंसान इस दुनिया में आया था ना शुरू शुरू में, तो बेसिकली नेचुरल नंबर ही आए थे। नेचुरल नंबर को हम दूसरा नाम भी कहते हैं काउंटिंग नंबर्स, क्योंकि शुरू में जब आपने चीज़ों को काउंट करना स्टार्ट किया था तो आप नेगेटिव नंबर में काउंट नहीं करते थे, आप फ्रैक्शन में काउंट नहीं करते थे। आप ये बोलते थे भाई ये चीज़ 2 है मेरे पास, मेरे पास 10 है, मेरे पास 20 है, मेरे पास 100 है। तो तभी नेचुरल नंबर को आप काउंटिंग नंबर्स कहते हो। और ये कौन से नंबर्स होते हैं? 1 2 3 ऑनवर्ड पॉजिटिव जितने नंबर हैं वो सब इसके अंदर आ जाते हैं। उसके बाद जब अलजबरा इंट्रोड्यूस हुई थी ना, तो मेजॉरिटी जो आपके नंबर्स हैं वो अलजबरा से आए हुए हैं, ठीक है। कहने का मतलब जब आपने किसी अलजबरे की इक्वेशन को सॉल्व किया तो वहां से आपके पास एक जीरो आ गया, तो उससे आपने एक और नंबर निकाल दिया जिसको आप होल नंबर्स कहते हो। होल नंबर्स में क्या होता है, सब नेचुरल नंबर्स और आप जीरो शामिल कर देते हो, मतलब जीरो से लेके ऑनवर्ड पॉजिटिव सारे नंबर होल नंबर्स हो जाते हैं। उसके बाद मजीद आपने अलजबरा सॉल्व किया, आपके पास नेगेटिव नंबर्स आए, आपके पास रैशनल नंबर्स आए, इररेशनल नंबर्स आए, आपके पास इमेजिनरी नंबर्स आ गए। ये सब अलजबरा के जरिए से आपके पास आ गए थे। अब ये होते क्या हैं, नेचुरल और होल नंबर तो मैंने आपको बता दिए। अब आ जाओ इंटीजर्स पे। इंटीजर्स क्या होते हैं? तो पहली बात, अच्छा ये सब बुक में मौजूद है, अगर आप फर्स्ट ईयर में देखो पेज नंबर 2 पे आपको बाकायदा उन्होंने पूरे सेट बना के लिखे हुए हैं। मेरे पास इतना टाइम नहीं है कि मैं बाकायदा लिखूँ, टाइम ज़ाया होगा, मैं आप लोगों को वर्बली बता रहा हूँ। तो इंटीजर्स में कोई डेसिमल नहीं आता।
इंटीजर में कोई फ्रैक्शन नहीं होती। फ्रैक्शन इन the sense के जो कॉमन फ्रैक्शन जिसको आप कह सकते हो, common fraction in the sense कि न्यूमरेटर डिनोमिनेटर कुछ हो, वरना 2 को भी तो आप फ्रैक्शन की फॉर्म में लिख सकते हो। मैं अभी ये बात नहीं कर रहा, तो तभी मैं एक वर्ड यूज करूं डेसिमल्स। इंटीजर में डेसिमल्स नहीं होते, मतलब 2.1 कोई इंटीजर नहीं है, -1.5 कोई इंटीजर नहीं है। तो इंटीजर्स में होता क्या है, इंटीजर में सारे नेचुरल नंबर होते हैं, पॉजिटिव नेचुरल नंबर्स। फिर इंटीजर्स में नेगेटिव नेचुरल नंबर्स होते हैं, 1 2 3 4 5 ये भी सब इंटीजर्स हैं, और नेगेटिव नेचुरल नंबर -1 -2 -3 ये भी सब इंटीजर्स हैं। और तीसरी चीज होती है जीरो। तो positive natural numbers, negative natural numbers और जीरो, अगर इन तीन चीजों को एक सेट के अंदर कंबाइन कर दो तो उस सेट को आप क्या बोलते हो, इंटीजर्स। सिंबल इनके बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं। इंटीजर्स का मैं सिंबल इसलिए बता रहा हूं क्योंकि इसका आई नहीं होता, स्टूडेंट समझते हैं इंटीजर का सिंबल आई है। नेचुरल नंबर का एन होता है, होल नंबर का डब्ल्यू होता है, लेकिन इंटीजर्स का जेड होता है, इसको जहन में रखना। उसके बाद इससे बड़ा सेट, अच्छा ये मैं तरतीब से जा रहा हूं, सबसे छोटा सेट नेचुरल नंबर कंसीडर कर लो। छोटा कह नहीं सकते आप क्योंकि सभी इनफाइनाइट हैं, लेकिन वैसे आप कह सकते हो कि एक एलिमेंट कम है उसके अंदर। नेचुरल नंबर सबसे छोटा सेट है, फिर आपने होल नंबर देखे, फिर आपने इंटीजर्स देखे। अब आ जाओ बड़े बड़े सेट, उसमें सबसे पहला बड़ा सेट क्या है, रैशनल नंबर्स। रैशनल नंबर एक बहुत बड़ा सेट है। कैसे पता चलेगा आपको, ये एमसीक्यूज भी बहुत मशहूर है कि आपको बोला जाता है कि 1 और 2 इन दो नंबर्स के दरमियान कितने रैशनल नंबर्स होते हैं। तो 1 और 2 के दरमियान इनफाइनाइट रैशनल नंबर्स होते हैं। आप कुछ भी बना सकते हो, आप लिख दो 1.1, ठीक है, आप लिखो 1.12, आप लिखो 1.121, फिर आप 1 पॉइंट, मतलब कुछ भी कर दो यहाँ पे, आप रैशनल नंबर्स 1 और 2 के दरमियान इनफाइनाइट बना सकते हो। तो सोचो दो नंबर्स के दरमियान इनफाइनाइट रैशनल नंबर्स हैं, तो वैसे कितने आपके पास रैशनल नंबर्स हो जाएंगे। तो रैशनल नंबर्स एक बहुत बड़ा सेट होता है। अब रैशनल नंबर्स होते क्या हैं, ये हमने सेकंड चैप्टर में पढ़ना था डिफरेंस, लेकिन अभी मैं बता देता हूँ आपको कि रैशनल नंबर और इररेशनल नंबर के दरमियान डिफरेंस क्या है। कि रैशनल नंबर ऐसे नंबर्स होंगे जिनको आप पॉइंट की फॉर्म में लिख सकते हो, इस तरीके से कि या तो वो खत्म हो जाए, अगर आप देखो यहाँ पर खत्म हो गया, ये भी खत्म हो गया, ये भी खत्म, ये भी खत्म, इसको आप कहते हो टर्मिनेट होना, एंड हो जाना। तो इन सबको आप रैशनल नंबर्स बोलोगे। या अगर वो टर्मिनेट नहीं हो रहे, वो चलते जा रहे हैं, जैसे ये वाला है, ये पैटर्न चलता जा रहा है, लेकिन ये रिपीट भी हो रहे हैं साथ साथ, ये 3 3 3 3 टर्मिनेट तो नहीं हो रहे लेकिन साथ साथ रिपीट हो रहे हैं। तो अगर टर्मिनेट ना हो लेकिन रिपीट हो रहे हो तब भी आप रैशनल बोल देते हो उनको। तो ये दो टाइप के डेसिमल्स आप रैशनल ही बोलते हो। तीसरे टाइप के जो डेसिमल्स हैं ना, उनको आप इररेशनल बोलते हो, और वो ये होते हैं कि जो ना कभी खत्म हो रहे हैं, जो ना कभी कोई पैटर्न उनके दरमियान है, ना ये खत्म हो रहे हैं ना इनके दरमियान कोई पैटर्न है, मतलब कोई रिपीटेशन नहीं आ रही इनके अंदर। तो इस वाले डेसिमल्स को आप क्या बोलोगे, Irrational number. तो अगर डेसिमल में आपके पास कोई भी नंबर आ जाए और आपसे पूछा जाए कि रैशनल है या इरेशनल, तो ये दो टाइप के नंबर मैंने आपको बताए हैं, इनको आप रैशनल बोल दोगे और इस वाले नंबर को आप इरेशनल बोल दोगे। अब बात आ जाओ फ्रैक्शन पे। अगर फ्रैक्शन में कोई नंबर आ जाए फिर आपसे पूछा जाए कि वो रैशनल है या इरेशनल है, तब कैसे बताओगे? अगर कोई भी नंबर जिसको आप फ्रैक्शन की फॉर्म में लिख सकते हो इस तरीके से कि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में इंटीजर्स मौजूद हैं। क्या बात मैंने बोली है? ऐसा नंबर जिसको आप फ्रैक्शन की फॉर्म में लिख सकते हो इस तरीके से कि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में आपको इंटीजर नजर आए, तो उस वाले नंबर को आप क्या बोलोगे? रैशनल बोलोगे। 1/2 एक रैशनल है। इसी तरह -3/10 ये भी एक रैशनल नंबर है। क्यों? आपने फ्रैक्शन की फॉर्म में लिखा, न्यूमरेटर में भी एक इंटीजर है, डिनोमिनेटर में भी एक इंटीजर है, तो ये सब आपके पास क्या है? रैशनल नंबर्स हैं। लेकिन ये वाला नंबर रैशनल नहीं होगा। क्यों रैशनल नंबर नहीं होगा? उसकी रीजन भाई ये है, √2/4, ये थोड़ा इजी हो जाएगा, इसको इस तरह कर लेते हैं, इसको सिंप्लीफाई कर सकते हो आप √2/4 को, या मेरे ख्याल में नहीं होगा सिंप्लीफाई, हाँ चलो वो कंसीडर कर लो, ये कंसीडर कर लो। ये अच्छा आधी डेफिनेशन नॉर्मली स्टूडेंट के जहन में होता है कि रैशनल नंबर वो होते हैं जिनको आप फ्रैक्शन की फॉर्म में लिख सकते हो। ये आधी डेफिनेशन है। पूरी डेफिनेशन मैंने क्या बताई है कि न्यूमरेटर डिनोमिनेटर दोनों में इंटीजर होना चाहिए। तो अब देखो इसको फ्रैक्शन की फॉर्म में तो आपने लिखा हुआ है, लेकिन यहाँ पे न्यूमरेटर जो है क्या वो इंटीजर है? नहीं, न्यूमरेटर यहाँ पे इंटीजर नहीं है। तो ये फ्रैक्शन फॉर्म में तो है लेकिन इसका न्यूमरेटर इंटीजर नहीं है। तो अब आप इसको रैशनल नहीं बोलोगे, अब आप इसको इरेशनल ही बोलोगे, ठीक है। तो मैंने आप लोगों को पहचान बता दी, डेसिमल के अंदर आएंगे तो किस तरह पहचानोगे रैशनल है इरेशनल, और अगर फ्रैक्शन की फॉर्म में आएंगे तब आप किस तरीके से पहचानोगे। ये टॉपिक हमारा कंप्लीट हुआ। अब आखिरी बात मैं बता दूं इरेशनल नंबर से रिलेटेड, वो कुछ मशहूर इरेशनल नंबर्स हैं जिसमें सबसे मशहूर हमारा और आपका प्यारा पाई। पाई जो है कि मशहूर इरेशनल नंबर है। इवन इसकी जो डेसिमल प्लेसेस है ना, खत्म ही नहीं हो रहा। ये सिंपल सी बात है, इरेशनल है तो खत्म नहीं हो रहा। इसकी डेसिमल प्लेसेस लोग कैलकुलेट करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं। आजकल की टेक्नोलॉजी के मुताबिक इसके 30 ट्रिलियंस डेसिमल प्लेसेस निकाल दिए हैं। कहने का मतलब पॉइंट के बाद 30 ट्रिलियंस डेसिमल अभी तक कैलकुलेट हो चुके हैं। हमारे पास जो टेक्नोलॉजी है उसके तहत हमने इतने अभी कैलकुलेट किए हैं, इससे आगे अभी तक हम नहीं गए हुए। और बाकायदा पाई का डे मनाया जाता है, मेरे ख्याल में मार्च या फरवरी में कोई दिन आता है जिसको हम पाई डे बोलते हैं। आप गूगल करोगे तो आपको समझ आ जाएगी। बहरहाल हम और निकल रहे हैं कहीं। तो पाई जो है एक मशहूर इरेशनल नंबर है। अच्छा, स्टूडेंट के जहन में आता है कि सर पाई को तो हम इस तरीके से लिख सकते हैं 22/7। ये सवाल मैं आप लोगों से पूछता लेकिन हमारे पास टाइम कम है, मतलब बड़े मजे के लेक्चर्स होते हैं ये, तो मैं खुद ही बता देता हूँ कि यार पाई को आप 22/7 के बराबर नहीं लिखते। ये आपने स्टेटमेंट कहीं स्टेटमेंट सही लिखी होती है, आपने उसको ध्यान नहीं दिया होगा। पाई जो है वो अप्रोक्सीमेटली बराबर होता है 22/7 के।
पाई एग्जैक्ट 22/7 के बराबर नहीं होता। अगर आपने इस चीज़ को ऑब्जर्व करना है तो आप कैलकुलेटर में पाई का बटन दबाओ, कैलकुलेटर में वैल्यू निकालो, 3.14 समथिंग कुछ आ रही होगी, तो 6 डेसिमल प्लेसेस तक आप अपने पास उस वैल्यू को लिख लो। फिर आप कैलकुलेटर में 22/7 लिखो, उसको देखो क्या आंसर आ रहा है उसका, उसका भी 3.14 समथिंग कुछ आ रहा होगा। आप 6 डेसिमल प्लेसेस तक उसको लिख लेना या 5 डेसिमल प्लेसेस तक लिख लेना। आप खुद ऑब्जर्व करोगे इन दोनों वैल्यूज में फर्क आ जाएगा, तीसरे या चौथे डेसिमल प्लेसेस में दोनों में फर्क आ जाएगा। तो पाई इस तरीके से लिखने में आसानी होती है। अब देखो, आपको अगर मैं बोल दूं पाई को सॉल्व करो, 2 पाई का आंसर निकालो, या बहुत ईजी बात करता हूं मैं, मुझे बताओ 7 पाई का आंसर क्या है, क्या करोगे आप? आपके पास कैलकुलेटर नहीं है, तो वैसे 7 पाई का आंसर निकालना बड़ा मुश्किल है। 3.14 इरेशनल नंबर को 7 से मल्टीप्लाई करोगे, ऑकवर्ड सी मल्टीप्लीकेशन है। लेकिन अगर मैं आपको बोलूं आप 7 को मल्टीप्लाई करवा दो 22/7 से, तो अब के लिए तो आपके लिए आसानी है ना, आप 22 कह सकते हो। तो 7 पाई से भी जो आंसर आएगा वो ऑलमोस्ट 22 के बराबर होगा, लेकिन फ्रैक्शन यूज करने से आपको आसानी होगी। तो आप ये अपनी छोटी क्लासेस में आसानी पैदा करते हुए आ रहे थे। इस लेवल पे आप नहीं करते, इस लेवल पे हम नॉर्मली पाई यूज कर रहे होते हैं क्योंकि आपको एक्यूरेट वैल्यू की तरफ जाना होता है। बहरहाल तो ये पाई पे डिस्कशन होगी। इसके अलावा मशहूर इरेशनल नंबर ई है। ई जो है इसको ऑयलर्स नंबर कहते हैं। अभी आपने ये सेकेंड ईयर में पढ़ा भी था, लिमिट के क्वेश्चंस में ई आता था। तो ई जो है इसका नाम होता है साइंटिस्ट के नाम पे ऑयलर्स नंबर, ठीक है। ये भी एक इरेशनल नंबर है, इसकी वैल्यू 2.71 समथिंग कुछ होती है और ये भी चलता जा रहा है, इरेशनल नंबर है ये भी। इसके अलावा एक और नंबर भी होता है, वो अगर किसी को पता हो तो देख लेना, इसको सर्च कर लेना, गोल्डन रेशो कहते हैं इसको। ये भी एक मशहूर इरेशनल नंबर है, इसकी वैल्यू 1.61 कुछ चल रही होती है, लेकिन ये आपके कोर्स का हिस्सा नहीं है, एक्स्ट्रा नॉलेज है, किसी को शौक हो तो वो गूगल कर ले। तो ये तीन मैंने नंबर बता दिए जो मशहूर इरेशनल नंबर है। बाकी आप ये मशहूर इरेशनल नंबर है, वैसे तो इनफाइनाइट इरेशनल नंबर कुछ भी बना लो आप, जैसे ये मैंने बनाया हुआ था, कुछ भी इरेशनल नंबर आप बना सकते हो। इसके अलावा रूट में भी कुछ नंबर आते हैं आपसे, याद रखना रूट में वो वाले नंबर जो सिंप्लीफाई हो सकते हैं, जैसे अगर आपके पास जिससे आप रूट रिमूव कर सकते हो, कहने का मतलब अगर आपके पास √4 आ जाए, आपके पास √16 आ जाए, या आपके पास क्यूब रूट ऑफ 8 आ जाए, या आपके पास फोर्थ रूट ऑफ 16 आ जाए, तो ये सब रूट हैं जिनको आप सिंप्लीफाई कर सकते हो। इसका आंसर 2 हो जाएगा, इसका आंसर 4 हो जाएगा, इसका आंसर 2 हो जाएगा, इसका आंसर भी 2 हो जाएगा। तो इन सबको आप सॉल्व कर सकते हो, रूट को हटा सकते हो। तो ये भी सब नंबर क्या होंगे, रैशनल होंगे। लेकिन ऐसे नंबर जिनको आप नहीं हटा सकते, जैसे कहने का मतलब √2 हो गया, √3 हो गया, या क्यूब रूट ऑफ 6 हो गया, अब इनसे आप रूट हटा नहीं सकते, तो इन वाले नंबर्स को आप क्या बोलोगे, इरेशनल नंबर्स बोल दोगे। और जिन नंबर से आप रूट नहीं हटा सकते ना, उनके लिए एक टर्मिनोलॉजी भी यूज होती है, सर्ड्स। अगर शौक हो तो गूगल कर लेना, एक्स्ट्रा नॉलेज आ जाएगा आपके पास। बहरहाल तो ये वाले नंबर इरेशनल हो जाएंगे, और जिनको आप रूट जो है वो रिमूव कर सकते हो वो वाले क्या हो जाएंगे, रैशनल हो जाएंगे। तो ये रैशनल इरेशनल के दरमियान ये इतना बड़ा फर्क है ना, कि आगे जाके भी क्लियर नहीं होता। तो मैंने यहाँ पे हर एंगल से एक एक बात क्लियर कर दी है कि अब आप लोगों को मसला नहीं होना चाहिए कि रैशनल और इरेशनल नंबर में डिफरेंस क्या होता है। अब जो इंटीजर्स हो गए, होल नंबर्स हो गए, नेचुरल नंबर्स हो गए, उनको तो सेट की फॉर्म में लिखना काफ़ी ईजी होता है, लेकिन जो रैशनल नंबर है, इरेशनल, अच्छा इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट नंबर है रियल नंबर्स। कॉम्प्लेक्स नंबर इंशाल्लाह चैप्टर नंबर 2 में देख लेंगे। जो रियल नंबर्स हैं वो कॉम्बिनेशन होती है रैशनल और इरेशनल के। अब आपको पता है रैशनल भी इनफाइनाइट है, इरेशनल भी इनफाइनाइट होते हैं, ला तादाद ये नंबर्स होते हैं। आप बोलोगे सर नेचुरल नंबर भी तो इनफाइनाइट होते हैं। मसला होता है कि वो ऐसे इनफाइनाइट है जिनको आप फिर भी काउंट कर सकते हो। उसके लिए एक मेथड यूज होता है, वो मैं उसमें जाऊंगा नहीं अभी।
सर अटक भी रहा है।
अच्छा अटक रहा है, अच्छा वो स्टूडेंट कह रहा है नहीं अटक रहा। यार आपका कल भी प्रॉब्लम हो रहा था, आपका कोई नेट वेट का इशू है, क्योंकि अगर मेरी तरफ से होता सबको होता और बाकी किसी को भी नहीं हो रहा। अच्छा क्या बता रहा था मैं, रियल नंबर का बता रहा था ना कुछ, real numbers real numbers real numbers. हाँ मैं आप लोगों को ये बता रहा था कि नेचुरल नंबर जो है ना वो इनफाइनाइट तो है, लेकिन फिर भी आप उसको काउंट कर सकते हो। उसके लिए हम अलग कॉन्सेप्ट यूज करते हैं LF not का। वो मैंने चैनल पे अपलोड किया हुआ, लेकिन उसमें जाने की जरूरत नहीं है। मैं सिर्फ स्टूडेंट का ये दिमाग में, क्योंकि मैं भी स्टूडेंट हूँ ना, तो जब मैं किसी टॉपिक को पढ़ता हूँ तो सब सवाल आ रहे होते हैं, तो मैं कोशिश करता हूँ हर चीज़ हर एंगल से ना क्लियर कर दूँ बात को। मैं भी स्ट्रगल कर रहा होता हूँ, कितनी चीज़ें मुझे भी नहीं आती, तो मेरा जहन इधर जा रहा होता है ये कैसे हुआ वो कैसे हुआ। तो मैं बता रहा हूँ कि रैशनल नंबर और नेचुरल नंबर ये दोनों इनफाइनाइट है, लेकिन कंपेयर टू आप नेचुरल देखो तो रैशनल नंबर बहुत ही इनफाइनाइट है। ये देसी लैंग्वेज में इस तरह समझ सकते हो आप। तो रियल नंबर्स क्या होंगे? रियल नंबर्स ये होंगे कि अगर लेट कर लो आपके पास एक सेट है जिसके अंदर आपने रैशनल नंबर लिख दिए, फिर आपके पास एक सेट है जिसके अंदर आपने इरेशनल नंबर लिख दिए। तो ये रैशनल नंबर के अंदर जो एलिमेंट्स हैं और इरेशनल नंबर के अंदर जो एलिमेंट्स हैं, अगर आप इन दोनों एलिमेंट्स को कंबाइन एक सेट के अंदर लिख दो तो उस कंबाइन सेट को आप क्या बोलोगे? रियल नंबर्स बोलोगे। कहने का मतलब रियल नंबर्स के अंदर सारे रैशनल नंबर्स भी आ जाते हैं, सारे इरेशनल नंबर्स भी आ जाते हैं। तो ये है मैथमेटिकल डेफिनेशन। और देसी लैंग्वेज में भाई आपने जितने नंबर आज तक पढ़े हुए हैं वो सब रियल नंबर्स हैं। अगर आयोटा को हटा दो ना, बाकी जितने नंबर पढ़े हुए हैं वो सब रियल होते हैं। इस तरह आप समझ सकते हो। बाकी जो कॉम्प्लेक्स नंबर है वो इंशाल्लाह चैप्टर नंबर 2 जो आएगा उसमें हम डिटेल में पढ़ लेंगे क्या होता है, कहाँ से आए हैं। ये बेसिक इंट्रोडक्शन दे दी है जो आपके पेज नंबर 2 में लिखा हुआ है ना बुक में, मैंने बेसिक बात कर दी है पूरी नंबर से रिलेटेड। आप सेट पे आ जाओ और सेट की टाइप जो है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ तक कोई सवाल नहीं होगा, छोड़ दो, हर चीज़ तो बता दी है।
अच्छा, अब स्टूडेंट हम जो चैप्टर है ना उसी को स्टार्ट करते हैं। अभी भी स्टार्ट किया हुआ था लेकिन कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट थे। सेट के बारे में आपको पता होना चाहिए। मैं कुछ डेफिनेशन ऐसा कुछ नहीं लिखवाऊंगा, बस मेन मेन पॉइंट बता दूंगा। आपका काम है रिकॉर्डिंग वीडियो से, अभी तो नहीं लिखना वरना मिस हो जाएगा आपका। जब लेक्चर हो जाएगा अभी समझ लो, जब रिकॉर्डिंग आएगी तो फिर अपने पास की पॉइंट लिख लेना जो भी मैं बता रहा हूँ। सबसे पहली बात, सेट होता क्या है? सेट जो है ये कलेक्शन होती है किस चीज़ की? नाम हो सकते हैं, नंबर हो सकते हैं, अल्फ़ाबेट हो सकते हैं, कोई भी ऑब्जेक्ट हो सकती है, सिंबल्स हो सकते हैं। जैसे मैं एक सेट बनाऊं, सेट ऑफ ग्रीक लेटर्स, तो उसमें सारे ग्रीक लेटर्स जो बचपन से आप पढ़ते हुए आ रहे हो, alpha, beta, gamma, phi, psi, zeta, हर चीज़ आ जाएगी उसके अंदर। तो किसी भी चीज़ का सेट हो सकता है, कलेक्शन होनी चाहिए। कलेक्शन इस तरीके से कि वो वेल डिफाइन हो। वेल डिफाइन कहने का मतलब उसके अंदर कोई शक व शुबहात ना हो। जैसे अगर मैं आपको बोलूँ एक सेट है, सेट ऑफ गुड स्टूडेंट्स, ये मैंने एग्जाम्पल भी दी हुई है, काफ़ी लेक्चर में अपनी एग्जाम्पल दी है। तो ये जो गुड स्टूडेंट का वर्ड है ये कोई अच्छा वर्ड नहीं है। अगर आप एक क्लास टीचर हैं, लेट कर लो फिजिक्स का टीचर है, मैथ का टीचर है, पश्तो का टीचर है, तो अगर इन तीनों टीचर को आप बिठाओ और बोलो कि यार ये क्लास में 30 स्टूडेंट हैं, तो बताओ इसमें से 3 अच्छे स्टूडेंट का नाम बताओ, तो ये लिखवा लो मुझसे, वो तीनों नाम सेम हो ही नहीं सकते। पश्तो के टीचर के मुताबिक जो उसके टीचर अच्छे स्टूडेंट होंगे वो 3 उनका नाम लेगा, फिजिक्स के मुताबिक जो उसको 3 अच्छे लगते होंगे। अब किसी टीचर का म्यार होता है अच्छा वो है जो क्लास में अच्छा परफॉर्म करे। कोई टीचर किसी को अच्छा उस वक्त कहेगा किसी स्टूडेंट को कि यार उसके पेपर में अच्छे नंबर आ रहे हैं, और कोई मेरी तरह अच्छे स्टूडेंट को वो कहेगा यार जो मेहनत करता है। अब वो मेहनत मैथ में कर रहा है या वो मेहनत टिकटॉक पे कर रहा है, असल चीज़ मेहनत होती है। क्योंकि हमारे एजुकेशन सिस्टम में हर बंदे को कहते हैं बस तुम इंजीनियरिंग करो, इंजीनियरिंग करो, इंजीनियरिंग करो। वो ये भूल जाते हैं कि यार खैर कहीं और निकल गया हूँ मैं। तो गुड स्टूडेंट जो है वो कोई अच्छा वर्ड नहीं है, वो कोई वेल डिफाइंड वर्ड नहीं है। तो कलेक्शन आपकी होनी चाहिए वेल डिफाइंड चीज़ों की, और दूसरा पॉइंट डिफरेंट होने चाहिए। सेट के अंदर रिपीटिशन नहीं हो सकती। अगर मैं आपके सामने ये लिखूं 1 2 1, तो ये सेट नहीं है, क्योंकि सेट के अंदर एलिमेंट रिपीट नहीं हो सकते। 1 यहाँ पे 2 दफा आ गया। ये जो वेल डिफाइंड का है ना, ये उसी वक्त होता है जब आप डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में सेट को डिफाइन करते हो, the set of good number, the set of ये। जब आप इस तरह टेबुलर फॉर्म में लिस्ट बना के लिख रहे हो ना आप, तो फिर ये वेल डिफाइंड का इशू नहीं होता। फिर आप ये देखते हो कि डिफरेंट है या नहीं है। अगर सारे डिफरेंट हैं तो उसको आप सेट बोलोगे, अगर डिफरेंट नहीं है, रिपीटिशन हो रही है, तो अब ये सेट नहीं कहलाया जाएगा। तो ये बात होगी सेट की बेसिक डेफिनेशन। तो दो बातें आपने पढ़ी हैं, एक तो वेल डिफाइन होना चाहिए, अच्छा, और दूसरी बात कि डिफरेंट, डिस्टिंक्ट अच्छा वर्ड है कि एलिमेंट्स जो है ये आपस में डिस्टिंक्ट होने चाहिए, इनको आप सेट कहते हो। अच्छा, जब मैं ये डेफिनेशन बताता हूँ स्टूडेंट का, आगे जाके सवाल आता है कि सर एम्प्टी को हम, एम्प्टी सेट के अंदर तो कोई कलेक्शन ही नहीं है। तो बेसिकली एम्प्टी जो है ना वो धक्के से ही हमने सेट बनाया हुआ है, वो कुछ हमने अजम्पशंस की हुई है जिसके मुताबिक उसको हमने सेट बनाया हुआ है। हकीकत में एम्प्टी सेट को सेट कहना नहीं चाहिए। या आपको भी मेरी बात शायद ना समझ आए, मास्टर्स में हम ये चीज़ें पढ़ रहे होते हैं तो ये समझ लो धक्के से बनाया हुआ। धक्का इसलिए कि यार अगर आप दो सेट को लेट कर लो, सब्ट्रैक्ट कर रहे हो, या आप बहुत ईजी एग्जाम्पल देता हूँ, इंटरसेक्शन मालूम कर रहे हो, या आपने 1 2 3 4 इसका इंटरसेक्शन मालूम किया। अब मुझे बताओ इसका आंसर क्या लिखोगे आप, मुझे बताओ क्या लिखोगे। कंसीडर करो आपको एम्प्टी सेट का नहीं पता, अब बताओ इसका आंसर, तो आप कुछ भी नहीं लिख पाओगे। आप लिखोगे क्या, खाली जगह छोड़ दोगे क्या? कुछ ना कुछ तो लिखना है ना। तो फिर आप ज़बरदस्ती मजबूरी में आपको ये लिखना पड़ेगा एम्प्टी सेट है, ठीक है। तो ये रीज़न आपको समझ आ गई होगी, एम्प्टी सेट की औकात नहीं है कि उसको हम सेट बोलें, लेकिन मजबूरी में कैलकुलेशन के वक्त हमें बोलना पड़ता है। या अगर आप किसी दो सेट को सब्ट्रैक्ट कर रहे हो, अब मुझे बताओ, नहीं ये तो सेम हो जाएगा, इस तरह कर लेते हैं 1 2। अब जब आप सब्ट्रैक्ट करोगे इसके सारे एलिमेंट कैंसिल हो गए, अब आप क्या आंसर दोगे इसका? तो जब तक आप एम्प्टी को डिफाइन नहीं करोगे ना तब तक कोई चारा बनेगा नहीं, आपको डिफाइन करना पड़ता है। तो ये आगे आप लोगों ने सवाल पूछा था, मैंने पहले से क्लियर कर लिया, क्योंकि यूट्यूब पे मुझसे काफ़ी लोगों ने सवाल पूछा था कि सर आप तो बोल रहे हैं सेट कलेक्शन होता है, ये एम्प्टी के अंदर तो कलेक्शन ही नहीं है कोई। तो एम्प्टी मैंने बताया धक्के मार के उसको हमने सेट बनाया हुआ है, हकीकत में होना चाहिए नहीं। और क्यों बनाया हुआ है वजह मैंने आपको बता दी है कि आपको कुछ ना कुछ तो मैथ में देखो आप चीज़ों को अनअटेंडेड नहीं छोड़ते, आपको कुछ ना कुछ ऑल्टरनेटिव कुछ बताना पड़ता है आपको। बहरहाल इससे आगे निकल जाते हैं। अब सेट को शो करने के तीन तरीके हैं जो आपने बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हो। एक तरीका होता है जिसको आप डिस्क्रिप्टिव मेथड कहते हो। डिस्क्रिप्टिव मेथड ये होता है कि आप बोलते हो the set of prime minister of Pakistan, the set of presidents of Pakistan, the set of animals, the set of students जिन्होंने स्कोर किया है 80+, ठीक है। तो ये डिस्क्रिप्टिव फॉर्म है, the set of natural numbers, the set of फलाना नंबर। दूसरी फॉर्म होती है जिसको आप बोलते हो टेबुलर फॉर्म, लिस्ट बना के जिसमें हम लिख रहे होते हैं, वो ये वाली फॉर्म होती है कि लिस्ट बना के आपने सब नंबर्स को लिखा हुआ है, या अगर आपके पास कोई लेटर्स हैं ABCD तो उसको आपने लिस्ट बना के लिखा हुआ है, तो इसको आप टेबुलर फॉर्म बोल देते हो। और तीसरी और मोस्ट इंपॉर्टेंट और कंफ्यूजिंग वो होती है set builder form. Set builder form में आप सेट को डिफाइन करते हो by using set symbols. Set symbols की मदद से आप उस सेट को डिफाइन करते हो। और यही मेरा टॉपिक था जो मैंने आपको रैशनल और इररेशनल नंबर बताना था। उससे पहले आपको सेट सिंबल आने चाहिए। तो कुछ मशहूर मशहूर सिंबल जो है ना वो मैं आपको बता देता हूं। जैसे अगर आप यहाँ पे कहीं भी देखो ना ये वाला सिंबल, तो इसका मतलब होता है सच that. अगर आप ये वाला सिंबल देखो इसका मतलब होता है बिलोंग्स टू। अच्छा जी, उसके बाद अगर आपकी ये वाला सिंबल देखो उल्टा ए, इसका मतलब होता है फॉर ऑल। इनको पढ़ना किस तरह, वो जब मैं रैशनल नंबर लिखवाऊंगा ना, बल्कि मैं लिखवा देता हूं आपको। रैशनल नंबर को आप या तो क्यू से लिखते हो, हाँ क्यू से ही लिखते हो आप रैशनल नंबर को, हाँ क्यू से ही लिखा जाता है। इसकी तरह मैं डेफिनेशन लिख देता हूँ सेट बिल्डर फॉर्म में, फिर आपको बताता हूँ क्या मतलब क्या बना है इसका।
क्योंकि मैंने पहले ही बताया था रैशनल नंबर जो है वो एक इनफिनिट सेट है। मैंने वजह भी बताई थी, इसको आप नेचुरल नंबर से कंपेयर नहीं कर सकते। नेचुरल नंबर काफ़ी छोटे इनफाइनाइट है, ये बहुत ही बड़े इनफाइनाइट है। इसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हो, मैंने एग्जाम्पल भी दी है कि दो नंबर्स के दरमियान इनफाइनाइट रैशनल नंबर्स हैं, तो आप इनको कैसे कंपेयर कर सकते हो नेचुरल नंबर से? तो इसको आप लिस्ट बना के लिख ही नहीं सकते, कैसे लिस्ट बनाओगे, पॉसिबल ही नहीं है। तो आप इसको फिर सेट बिल्डर फॉर्म में डिफाइन कर देते हो। और इसका मतलब क्या बनेगा, इसमें 4-5 सिंबल है, तीन है मेरे ख्याल में, such that, belongs to, for all, फिर not equal to, ये not equal to symbol होता है, इक्वल के ऊपर लाइन लगा दो आप। तो पढ़ने का तरीका ये होता है कि किसी भी सेट को ना आप x से शो करते हो। अब x एक एलिमेंट भी हो सकता है, x 10 element भी हो सकते हैं, x infinite element भी हो सकते हैं। तो मैंने बोला कि रैशनल नंबर q जो है ये बराबर है x के। अब x है क्या, x के बारे में डिफाइन करोगे आप। तो मैंने लिखा such that x belongs to p upon q, कि जो x के अंदर एलिमेंट्स है ना वो बिलोंग करेंगे p upon q से, मतलब फ्रैक्शन की फॉर्म में आप उसको लिख सकते हो। लेकिन यहां तक बात खत्म नहीं हुई, मैंने बताया था फ्रैक्शन की फॉर्म में लिख सकते हो लेकिन p और q दोनों इंटीजर होने चाहिए। तो ये आगे बात डिफाइन की गई है कि x belongs to p upon q, लेकिन आगे उन्होंने बताया for all p and q, कि जितने भी p और q हैं बिलोंग्स टू इंटीजर, कि वो इंटीजर से बिलोंग करने चाहिए थे। अब ये सब अंग्रेजी है जिसको हमने सिंबल्स की फॉर्म में लिखा हुआ है कि q equal to x such that x belongs to p upon q for all p and q belongs to integer, कि जितने भी p और q की वैल्यू आप पुट करोगे इस फ्रैक्शन के अंदर वो सब क्या होने चाहिए, इंटीजर्स। और एंड पे लिखा हुआ है q जो है वो not equal to 0 होना चाहिए, क्योंकि डिनोमिनेटर 0 होगा तो आपकी फ्रैक्शन अनडिफाइन हो जाती है। तो डिनोमिनेटर में 0 नहीं आना चाहिए, बाकी कोई भी इंटीजर आ जाए लेकिन 0 नहीं आ सकता। तो इसको आप डिफाइन करते हो रैशनल नंबर्स। x belongs नहीं होगा, यहाँ पे इक्वल डाल दो, अच्छा वर्ड रहेगा, x equal to p upon q। x के अंदर जितने एलिमेंट्स हैं ना वो p upon q के बराबर है, सच that p और q क्या होंगे, इंटीजर्स होंगे। तो ये डेफिनेशन होती है रैशनल नंबर्स की। इररेशनल नंबर में पता है क्या फर्क होता है? इररेशनल नंबर को आप आई से लिखते हो, इररेशनल नंबर आप यहां पे ये काम कर देते हो। मतलब क्या हुआ कि भाई इररेशनल नंबर को आप फ्रैक्शन की फॉर्म में लिख ही नहीं सकते इस तरीके से कि p और q integers हो। कोई भी अगर इररेशनल नंबर है उसको आप फ्रैक्शन की फॉर्म में नहीं लिख सकते इस तरीके से कि जिसमें p और q दोनों इंटीजर्स हों। कहने का मतलब जैसे मैंने एग्जाम्पल दी थी, अब मुझे बताओ आप इसको फ्रैक्शन की फॉर्म में लिख सकते हो इस तरीके से कि न्यूमरेटर डिनोमिनेटर दोनों इंटीजर हो जाए? नहीं लिख सकते। आप अगर √2 से मल्टीप्लाई डिवाइड करोगे तो ऊपर तो इंटीजर आ जाएगा, नीचे इंटीजर नहीं होगा। तो आप इसको किसी भी ऐसे मेथड से नहीं लिख सकते कि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर इंटीजर हो जाए। That's why irrational number के अंदर बस आप not equal to डाल देते हो, बाकी एग्जैक्ट वही डेफिनेशन होती है जो आगे लिखी हुई है। तो रैशनल और इरेशनल हो गया। अब रियल नंबर्स पे आ जाओ।
रियल नंबर को आप आर से लिखते हो। रियल नंबर्स की ये वाली फॉर्म एग्जैक्ट पूरी वही है एंड की, बस शुरू में क्या होगा कि रियल नंबर x के बराबर है such that x equal to p upon q और x not equal to p upon q। बाकी ये पूरी कहानी जो है ना वो नीचे लिख दोगे आप। कहने का मतलब मैंने आपको बताया था रैशनल में, रियल में रैशनल भी आते हैं और इररेशनल भी आते हैं, तो दोनों को डिफाइन किया गया है कि रियल नंबर x के बराबर है such that x p upon q के बराबर भी हो सकता है और x not equal to p upon q के बराबर हो सकता है। मतलब इस वाले पार्ट में रैशनल नंबर्स कवर कर दिए उन्होंने और इस वाले पार्ट में इररेशनल नंबर कवर कर दिए। इररेशनल नंबर को आप आई से भी लिखते हो और क्यू प्राइम से भी लिखते हो, दोनों नोटेशंस होती हैं इसके। तो रियल नंबर्स में आपने दोनों को कवर करना था, आपने दोनों को कवर कर लिया। तो ये मैंने सेट की आपको डिफरेंट फॉर्म्स भी बता दी, उसके बाद सेट बिल्डर फॉर्म भी बता दी है, और rational number, irrational number, real numbers, इनके जो सेट बिल्डर फॉर्म है वो भी मैंने आपको समझा दी है। अब जो हमारा टॉपिक है वो टॉपिक है कि सेट की कितनी टाइप्स होती हैं। सेट सिंबल भी मैंने कुछ आपको बता दिए, बाकी आते जाएंगे साथ साथ में बताता जाऊंगा। सर क्यू प्राइम से रैशनल नंबर ऐसे, हाँ वही मैंने बात बोली ना, प्राइम भी आप लिख सकते हो, दोनों तरीके से आप कर सकते हो। और रियल नंबर को इस तरह लिखा जाता है क्यू यूनियन क्यू प्राइम, कि रियल नंबर के अंदर rational number union irrational number. Union का मतलब क्या होता है, इस सेट के एलिमेंट लिखो, इस सेट के एलिमेंट लिखो, कंबाइन कर दो उनको। यही काम करना था ना हमें कि रैशनल नंबर और इरेशनल नंबर को कंबाइन करना था, तो रियल नंबर को आप इस तरीके से डिफाइन करते हो। अच्छा, एक और सिंबल है, by the way empty set के लिए आप ये वाला सिंबल यूज करते हो, फाई का सिंबल जो होता है ये भी यूज कर लेते हो, या आप ये वाला सिंबल भी यूज कर लेते हो, दोनों सिंबल होते हैं। ये वाला ज्यादा अच्छा है मेरे ख्याल में, ये वाला नहीं है, ये वाला अच्छा है ज्यादा। उसकी रीजन ये है कि ये वाला जो सिंबल है ना, ये हमें बताता है कि ये सेट है। मतलब अगर आप इस सिंबल को देखो ना तो ये कली ब्रैकेट आपके जहन में आ जाती है सेट है। हालांकि मैंने बताया था एम्प्टी सेट कोई वाकई में सेट नहीं है एक, ठीक है। तो ये वाला सिंबल जो है ये आप देखो तो ज़्यादातर बुक्स में यूज़ होता है, जो आप कैलकुलस और बाकी बुक्स में देखो, जो मैथमेटिक्स की हाई लेवल की बुक्स हैं, हाई लेवल नहीं मतलब ग्रेजुएशन और मास्टर्स लेवल की बुक जो है, उसमें एम्प्टी सेट को आप नॉर्मली फाइव से शो कर रहे होते हो, क्योंकि ये आपको सिंबल बताता नहीं है कि रियली आप सेट की बात कर रहे हो, आप एम्प्टी बात कर रहे हो। लेकिन ये वाला सिंबल आपको याद दहानी कर रहा होता है कि एम्प्टी सेट है, इसलिए नॉर्मली आप ये वाला सिंबल यूज करते हो, लेकिन आपके लेवल पे दोनों यूज हो जाते हैं, दोनों मैंने बता दिए। लेकिन ये एम्प्टी सेट नहीं होता, ये भी एक बड़ा मशहूर एमसीक्यूज है, ये एम्प्टी सेट नहीं है। मैंने बताया था कि सेट के अंदर कुछ भी आ सकता है, सेट के अंदर ग्रीक लेटर्स भी आ सकते हैं। मैं अगर आप लोगों के सामने एक सेट बनाऊं, ये भी एक सेट है, Alpha beta gamma set है भाई, इसमें क्या मसला है, कलेक्शन है, डिफरेंट ऑब्जेक्ट है, वेल डिफाइन है, अल्फा बीटा गैमा सब आपको पता है, ठीक है। तो अगर उसके अंदर ये फाई आप अंदर डाल दो तो अब ये एम्प्टी नहीं शो होगा, अब ये वो सेट शो होगा जिसके अंदर एक एलिमेंट है। जैसे इसके अंदर तीन एलिमेंट थे तो अब ये शुमार किया जाएगा कि इसके अंदर एक एलिमेंट है, ठीक है। तो ये मत समझना कि ये वाली नोटेशन एम्प्टी सेट की होती है, ये लिख सकते हो या ये लिख सकते हो, इस तरह नहीं लिख सकते। ये तो वो वाला सेट बन जाएगा जिसके अंदर एक एलिमेंट होता है। और एक और नोटेशन आप यूज करते हो जिसको हम कहते हैं ऑर्डर ऑफ अ सेट, मतलब सेट के अंदर कितने एलिमेंट्स हैं। तो अगर एक सेट ए है, अच्छा जो Sets हैं या जो मैट्रिसेस होते हैं उसको आप कैपिटल अल्फाबेट से शो करते हो। सेट को आप रिप्रेजेंट करते हो कैपिटल अल्फाबेट से, लेकिन अगर कोई भी अल्फाबेट सेट के अंदर आ रहा है तो उसको आप स्मॉल से ही लिखते हो। अगर ए जो है वो सेट का एलिमेंट है तो उसको आप स्मॉल से लिखोगे, लेकिन अगर रिप्रेजेंट करोगे तो फिर कैपिटल से कर रहे होते हो आप। अच्छा जी, तो क्या मैं ये बता रहा था कि अगर आपके पास जैसे ये सेट है, इसको मैं सेट बी कह देता हूँ लेट से, आपसे पूछा जाए ये वाली चीज, ये पूछा जाए या आपसे बोला जाए ये निकालो, या ये वाली नोटेशन काफी रेयर है लेकिन फिर भी यूज होती है ये, तो इन तीनों नोटेशन का मतलब ये है कि वो आपसे पूछना चाह रहे हैं कि सेट बी के अंदर कितने एलिमेंट है, ये पूछना चाह रहे हैं आपसे। अब ये वाली जो नोटेशन है ये कॉन्टेक्स्ट पर डिपेंड करती है। अगर यहाँ पे बी कोई मैट्रिक्स होती तो इसका मतलब होता डिटर्मिनेंट मालूम करो, अगर बी कोई नंबर होता तो इसका मतलब उसकी एब्सोल्यूट वैल्यू मालूम करो, अगर बी कोई सेट है इसका मतलब उसके नंबर ऑफ एलिमेंट मालूम करो। इसके अलावा भी कहीं यूज होता है ये। तो ये देखो एक ही नोटेशन के तीन मतलब है, तो तभी कॉन्टेक्स्ट बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। जो आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट बात निकाली जाती है तभी उसको गलत समझा जाता है कि जिस कॉन्टेक्स्ट में बात की जा रही है वो इंपॉर्टेंट है। तो वही बात है, सेट के अंदर इसका कॉन्टेक्स्ट ये है कि ये नंबर ऑफ एलिमेंट को शो करता है। इसी तरह आप एन ऑफ बी भी लिख सकते हो, ये भी number of element in B को शो करेगा, या ओ बी भी आप लिख सकते हो, ये सब इसके नोटेशन होते हैं। इसी तरह सबसेट और बाकी जितनी नोटेशन है वो तो हम साथ साथ पढ़ते जाएंगे, आपको पता चलता जाएगा। अभी तक का ये आपका इंट्रोडक्शन हो गया। अब मीटिंग मैं एंड कर रहा हूँ, उसके बाद लिंक भेजता हूँ। अब जो टॉपिक है वो टाइप्स ऑफ सेट का है कि सेट की जितनी टाइप्स है ना उनको हम डिस्कस करेंगे।